गुड मॉर्निंग बच्चों। हिंदी ग्रामर में कल हम चैप्टर वाक्य पढ़ रहे थे, है ना? और हमने पढ़ लिया था कि वाक्य के दो अंग होते हैं, एक उद्देश्य और एक विधेय। <clears throat> और इसके बाद हमने पढ़ा था कि वाक्य के भेद दो आधारों पर होते हैं, एक रचना के आधार पर और एक अर्थ के आधार पर। रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के थे? तीन प्रकार के। कौन कौन से? भूल गए ना चलो आपको मैं रिवाइज कराती हूँ। वाक्य रचना के आधार पर वाक्य तीन प्रकार के होते हैं, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य और मिश्रित वाक्य। और इसके बाद हमने कहा था कि हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे तो आज हम अर्थ के आधार पर वाक्यों के भेद पढ़ने वाले हैं, ठीक है? तो हम स्टार्ट करते हैं। देखो, अर्थ के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के होते हैं। कौन कौन से आठ प्रकार के वाक्य होते हैं? पहला है आपका विधानवाचक वाक्य, मेरे साथ आप याद कर लीजिए, विधानवाचक वाक्य। और दूसरा है आपका निषेधात्मक वाक्य, विधानवाचक वाक्य और दूसरा है आपका निषेधात्मक वाक्य, ठीक है? और उसके बाद तीसरा है आपका प्रश्नवाचक वाक्य, ठीक? चौथा है आज्ञावाचक वाक्य, उसके बाद संदेहवाचक वाक्य, ठीक है? और इच्छावाचक वाक्य, ठीक? फिर संकेतवाचक वाक्य और उसके बाद विस्मयाधिबोधक। हो गए ना आठ? देखो नंबर एक से चलते हैं, ठीक है? विधानवाचक नंबर एक, ऐसे काउंट करते हैं। विधानवाचक, निषेधात्मक, प्रश्नवाचक, आज्ञावाचक, संदेहवाचक, संकेतवाचक, इच्छावाचक और विस्मयाधिबोधक। एट हो गए ना? तो वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के। किस आधार पर? अर्थ के आधार पर। तो सबसे पहले देखते हैं विधानवाचक वाक्य कौन से होते हैं। ऐसे वाक्य जिनमें कोई बात साधारण ढंग से कही गई हो, उसे हम विधानवाचक वाक्य कहते हैं। ऐसे वाक्य जिसमें कोई सी भी बात बहुत ही साधारण ढंग से बोली गई हो या कही गई हो, वो विधानवाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे विशाल विद्यालय जाता है, आज अखबार आएगा। इसमें कोई भी बात है जो बहुत ही साधारण तरीके से बोली गई है, वो विधानवाचक वाक्य कहते हैं। किसी एक अन्य प्रकार की कोई भी फीलिंग या भाव इस प्रकार के वाक्यों से हमें नजर नहीं आ रहा, तो बिल्कुल सिंपल जो वाक्य होते हैं उन्हें हम विधानवाचक वाक्य कहते हैं, ठीक है। दूसरा है निषेधात्मक वाक्य। निषेधात्मक में क्या होता है कि ऐसे वाक्य जिनमें कोई नकारात्मक वाक्य बात की गई हो, उसे हम निषेधात्मक वाक्य कहला कहते हैं। नकारात्मक वाक्य का मतलब जिसमें हम बोल सकते हैं कि उसमें नहीं शब्द का प्रयोग किया गया हो, जैसे विशाल विद्यालय नहीं गया, या कल अखबार नहीं आएगा। तो इसमें नकारात्मक बात की गई है। नकारात्मक बात जिस वाक्य में की जाती है, वो वाक्य कौन से कहलाते हैं? निषेधात्मक वाक्य कहलाते हैं। तो विधानवाचक में क्या होता है? कोई भी साधारण वाक्य विधानवाचक होता है और कोई भी नकारात्मक वाक्य यानी कि कोई निगेटिव सेंटेंस जो है ना, वो निषेधात्मक वाक्य होता है। ठीक है? अब हम चलते हैं आज्ञावाचक पे। देखिए बच्चों, आज्ञावाचक तो यहाँ है, उससे पहले प्रश्नवाचक है। जिन वाक्यों से प्रश्न पूछने का भाव प्रकट हो, वो प्रश्नवाचक वाक्य कहलाते हैं। मतलब ऐसे वाक्य जिससे हम प्रश्न पूछते हैं, क्वेश्चन पूछते हैं, उसे हम प्रश्नवाचक कहते हैं। जैसे, क्या अमित विद्यालय नहीं गया? उसके बाद हमने प्रश्नवाचक प्रश्न सूचक चिन्ह लगाया। क्या आज अखबार नहीं आएगा? फिर से प्रश्न सूचक चिन्ह लगाया। तो यहाँ हम प्रश्न पूछ रहे हैं, यहाँ पर भी हम प्रश्न पूछ रहे हैं। तो अगर प्रश्न पूछने वाले वाक्य होते हैं तो उन्हें हम प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। ठीक है? अगला है आपका आज्ञावाचक वाक्य। आज्ञावाचक वाक्य में क्या होता है? जिन वाक्यों से आदेश या आज्ञा का भाव प्रकट होता है, वो आज्ञावाचक भाव के वाक्य कहलाते हैं। अगर हम किसी को आदेश दे रहे हैं, अगर हम किसी को कोई आज्ञा दे रहे हैं, तो ऐसे वाक्यों को आज्ञावाचक वाक्य कहते हैं। जैसे एक सेंटेंस है, हम श्रेय से बोलते हैं कि श्रेय यहाँ आओ। इंपरेटिव सेंटेंस होते हैं जैसे हमने बोला श्रेय कम here, तो ये जो है ना, ये हम क्या कर रहे हैं, ये आज्ञा दे रहे हैं यहाँ आने की। निधि से बोल रहे हैं, निधि अपना पाठ याद करो, तो निधि को हम आज्ञा दे रहे हैं कि निधि अपना पाठ याद करे। तो इस तरह के जो वाक्य होते हैं जिसमें हम किसी को कोई आज्ञा देते हैं, तो वो आज्ञावाचक वाक्य कहलाते हैं। ठीक है, आगे देखिए संदेहवाचक वाक्य। संदेह का मतलब क्या होता है? डाउट। तो अगर हमें किसी सेंटेंस में डाउट हो रहा हो तो ऐसे वाक्य जो है वो संदेहवाचक वाक्य कहलाते हैं। जिन वाक्यों से संदेह का भाव प्रकट हो, संदेहवाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे शायद आज वर्षा हो, पक्का नहीं है लेकिन शायद हो, संदेह प्रकट हो रहा है, डाउट प्रकट हो रहा है, इसलिए ये संदेहवाचक वाक्य है। शायद कल मामा जी आएंगे, तो पक्का नहीं है लेकिन शायद आ सकते हैं, तो इसलिए ये एक संदेहवाचक वाक्य है। ठीक है, अगला देखिए संकेतवाचक वाक्य। जिन वाक्यों से किसी संकेत अथवा शर्त का बोध हो उसे संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। अगर आप किसी में कोई संकेत दे रहे हैं या कोई शर्त रख रहे हैं तो उसे हम संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे <clears throat> यदि तुम जाओगे तो मैं भी चलूंगा, तो हमने यहाँ क्या किया, हमने संकेत दिया कि इस तरफ संकेत है कि यदि तुम जाओगे तो मैं भी चलूंगा। ठीक है, दूसरा देखिए, यदि वर्षा नहीं होगी तो फसलें सूख जाएंगी, तो फसलों के बड़े होने के लिए शर्त क्या है कि वर्षा हो। ठीक, अगर तुम परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे, तो यहाँ पर भी शर्त है। शर्त क्या है कि तुमको उत्तीर्ण होने के लिए, पास होने के लिए कठिन परिश्रम करना पड़ेगा। तो जो आपने कंडीशनल सेंटेंस इंग्लिश में सुनी है, वही कंडीशनल सेंटेंस हिंदी में क्या होते हैं, संकेतवाचक वाक्य होते हैं। ठीक है, जो किससे स्टार्ट होते हैं, यदि से स्टार्ट होते हैं।
<clears throat> आगे देखिए, इच्छावाचक वाक्य। जिन वाक्यों से इच्छा या आशीर्वाद का भाव प्रकट होता है, वे इच्छावाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे, ईश्वर तुम्हारा भला करे, हमने किसी को आशीर्वाद दिया, सदा सुखी रहो, हमने इच्छा प्रकट की और आशीर्वाद भी दिया। तो जो ऑप्टेटिव सेंटेंस होते हैं, जो मे से बनते हैं कि मे you live long, है ना, कि आप दीर्घायु रहे, इस तरह के सेंटेंस जो हैं वो इच्छावाचक वाक्य कहलाते हैं। ठीक, अगला देखिए विस्मयादि बोधक वाक्य। जिन वाक्यों से आश्चर्य, घृणा, खुशी, शोक, पीड़ा, दुख आदि के भाव प्रकट होते हैं, उन्हें विस्मयादि बोधक वाक्य कहते हैं। जैसे, वाह तुम्हारे तो बड़े ठाठ हैं, अरे तुम कब वापस आए, हाय मेरा तो सब कुछ चोरी हो गया। तो यहाँ पर वाह तुम्हारे तो बड़े ठाठ हैं, इसमें क्या हो रहा है, इसमें आश्चर्य प्रकट हो रहा है। अरे तुम कब वापस आए, इसमें भी आश्चर्य प्रकट हो रहा है। हाय मेरा सब कुछ चोरी हो गया, इसमें हमारी खुशी दुख प्रकट हो रहा है। तो इस तरह से जब हम आश्चर्य, घृणा, खुशी, शोक, दुख, पीड़ा, ये सारे शब्दों को प्रकट करने के लिए, सारे भावों को प्रकट करने के लिए शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसे वाक्य कौन से वाक्य होते हैं, विस्मयादिबोधक वाक्य होते हैं। तो देखा आपने कि अर्थ के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं, आठ प्रकार के होते हैं। एक बार सबके फिर से नाम बताइए मुझे। नंबर एक विधानवाचक वाक्य, नंबर दो निषेधात्मक वाक्य, नंबर तीन प्रश्नवाचक वाक्य, मेरे साथ में बोलना भी है, नंबर चार आज्ञावाचक वाक्य, नंबर पांच संदेहवाचक वाक्य और नंबर छह संकेतवाचक वाक्य, नंबर सात इच्छावाचक वाक्य और नंबर आठ विस्मयादिबोधक वाक्य। ठीक है, और सारे वाक्यों को हम आराम से लिख सकते हैं, उनके एग्जाम्पल बना सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। जैसे जैसे प्रैक्टिस होगी और अच्छे से क्लियर होगा। ठीक है, तो चैप्टर में हमें इतना ही समझना था। अब चलते हैं हम इस चैप्टर की एक्सरसाइज पर। चलिए, तो ये इस चैप्टर की एक्सरसाइज है बच्चों। क्वेश्चन नंबर वन देखिए क्या है, सही विकल्प पर सही का निशान लगाना है। तो ये तो हमारे लिए बहुत आसान है, पढ़ते हैं क्या है। देखिए पहला, उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है उसे क्या कहते हैं। बिना ऑप्शन के बताइए कि उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है उसे क्या कहते हैं, विधेय कहते हैं। तो हमारे ऑप्शन क्या है, लिंग है, वचन है, विधेय है। तो पहली बार में देखकर ही हमको पता चल रहा है कि इसका सही आंसर विधेय है, तो हमने विधेय इसका आंसर टिक कर दिया। ठीक है, दूसरा देखिए, ऐसे वाक्य जिसमें कोई बात साधारण ढंग से कही गई हो वो क्या कहलाते हैं। इसको तो अभी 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 हमने पढ़ा है ना कि ऐसे वाक्य जिसमें कोई भी बात को बड़े ही साधारण ढंग से बोला जाता है उसे हम क्या बोलते हैं, विधानवाचक वाक्य बोलते हैं। संकेतवाचक नहीं बोलते हैं और ना ही इच्छावाचक बोलते हैं। ठीक है, थर्ड देखिए, किसी भाव को पूरी तरह प्रकट करने वाले शब्द समूह को क्या कहते हैं? कोई भी भाव को पूरी तरह से प्रकट करने वाले शब्द समूह को अनुच्छेद अनुच्छेद का मतलब तो पैराग्राफ होता है। वाक्य सेंटेंस क्रिया विशेषण तो शब्द होते हैं, शब्दों के समूह तो नहीं होते हैं। तो किसी भाव को पूरी तरह से जो व्यक्त करते हैं वो होते हैं वाक्य। तो इसका सही आंसर है वाक्य। ठीक है? जिन वाक्यों से किसी संकेत अथवा शर्त का बोध होता है वो क्या कहलाते हैं? वे संकेतवाचक वाक्य कहलाते हैं। तो वो संकेतवाचक कहलाते हैं या संदेहवाचक कहलाते हैं या फिर वो आज्ञावाचक कहलाते हैं। तो इसका आंसर तो मुझे भी देने की ज़रूरत नहीं है। आप सारे बच्चे वीडियो बहुत ध्यान से सुनते हैं और बहुत अच्छे से उनको समझ में भी आती है। तो आप सारे बच्चों को इसका आंसर पता है क्या है, संकेतवाचक। ठीक है, तो अब ये एक्सरसाइज आप सॉल्व कर सकते हैं। अब हम चलते हैं अगली एक्सरसाइज पर। चलिए, ये एक छुटकू सी छोटी सी एक्सरसाइज है, बड़ी क्यूट सी है और करने में मजा भी आएगा आप सब लोगों को। देखते हैं इसमें हमें क्या करना है। नीचे दिए गए वाक्यों को निर्देश के अनुसार बदलकर लिखना है। बेहतर है, बहुत अच्छा है। देखिए, वह गाना नहीं गाएगी। अभी ये कौन सा वाक्य निषेधात्मक है, इसे विधानवाचक बनाना है। तो विधानवाचक बनाने के लिए क्या करना है, इसमें से नहीं हटा देना है। तो आपका वाक्य क्या बन जाएगा, वह गाना गाएगी। ठीक है, हम इलाहाबाद जा रहे हैं। इलाहाबाद एक बहुत सुंदर शहर है। कौन से राज्य में है? उत्तर प्रदेश में है। इलाहाबाद का नाम बदल गया है, लेकिन अब आपको मालूम है? हम्म, मुझे तो मालूम है, पर मैं आपको इतना आसानी से नहीं बताने वाली हूँ। ये आज आपका होमवर्क है कि आप मुझे ढूंढ कर, किसी से पूछ कर या पता लगाकर पढ़कर कहीं से भी बताइए कि इलाहाबाद का नया नाम क्या हो गया है। ठीक है, ये आपका आज का कमेंट सेक्शन का होमवर्क है, आप मुझे ज़रूर इसको लिखकर बताएं। ठीक, तो हम इलाहाबाद जा रहे हैं, इसे प्रश्नवाचक में कन्वर्ट करना है। तो प्रश्नवाचक में क्या करते हैं, प्रश्न पूछते हैं। तो पूछ लीजिए भाई कि क्या आप इलाहाबाद जा रहे हैं। ठीक है, आपने प्रश्न पूछ लिया, क्या आप इलाहाबाद जा रहे हैं, क्वेश्चन मार्क लगा दिया, बन गया प्रश्नवाचक। ठीक है, अगला देखिए, क्या तुम आगरा जा रहे हो, ये प्रश्नवाचक है, इसको आज्ञावाचक में कन्वर्ट करना है। आज्ञावाचक में क्या करते हैं, आज्ञा देते हैं। तो हमने आज्ञा दे दी किसी को कि तुम आज आगरा चले जाओ, तुम आज आगरा चले जाओ, आज्ञा दे दी। आज्ञा देने के बाद ये बन गया क्या, आज्ञावाचक। ठीक है, अगला देखो, पूजा पुस्तक पढ़ती है, बड़ा साधारण सा वाक्य है, विधानवाचक है, इसे निषेधात्मक में बनाना है। तो पूजा को पुस्तक नहीं पढ़ाते हैं, तो हम ऐसे बना देते हैं कि पूजा पुस्तक नहीं पढ़ती है, तो बन गया ना निषेधात्मक। तो ऐसे काम करने में मुझे तो बड़ा मजा आता है, आई होप आपको भी आता ही होगा।
अब चलते हैं हम थर्ड एक्सरसाइज पर। क्या करना है इसमें? नीचे दिए गए रिक्त स्थान भरने हैं। तो पहला वाला देखिए कि वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है वो क्या कहलाता है? वो कहलाता है उद्देश्य। और उद्देश्य कैसे लिखते हैं? सही से देखो, आधा दा और फिर पूरा दा। ठीक है? चलो। मोना घर जा रही है, वाक्य में घर जा रही है क्या है? मोना घर जा रही है में मोना तो उद्देश्य है, घर जा रही है क्या है? घर जा रही है, विधेय है। क्या है? विधेय है। ठीक है? आगे देखो, राहुल पढ़ रहा है। वाक्य में राहुल क्या है? कौन पढ़ रहा है? राहुल पढ़ रहा है ना? तो राहुल क्या है? उद्देश्य है। ठीक है? शब्दों का सार्थक समूह क्या कहलाता है? अगर हम सारे शब्दों को अच्छे से एक साथ समूह में रखेंगे तो वो क्या बन जाएगा? वो बन जाएगा वाक्य। तो इसका सही आंसर क्या है? वाक्य। ठीक है? अब चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। क्या है? नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देने हैं। मैं उत्तर देती हूँ, लेकिन आप अपना उत्तर खुद से लिखेंगे, ठीक है? मैं पूरा पूरा आपको नहीं बताऊँगी। देखो क्या है। वाक्य किसे कहते हैं? सोदाहरण लिखिए। सोदाहरण का मतलब क्या होता है कि उदाहरण सहित लिखिए, ठीक है? जहाँ पर भी सोदाहरण लिखा हो, इसका मतलब है उदाहरण के साथ लिखना है। तो वाक्य किसे कहते हैं? डेफिनेशन बतानी है वाक्य की। क्या पढ़ी थी अभी हमने डेफिनेशन? <clears throat> भावों को स्पष्ट रूप से व्यक्त करने के लिए जिस शब्द समूह का हम प्रयोग करते हैं, उसे वाक्य कहते हैं, ठीक है? अब इसका उदाहरण लिख दीजिए तो कोई सा भी वाक्य लिख दीजिए कि मोना अपनी पुस्तक पढ़ रही है, विकास आज बाज़ार जाएगा तो ये हो गया उदाहरण। वाक्य कितने प्रकार के होते हैं, नाम लिखिए। वाक्य कितने प्रकार के होते हैं, वाक्य के प्रकार जो है वो दो आधारों पर बांटे गए हैं, रचना के आधार पर वाक्य तीन प्रकार के होते हैं और अर्थ के आधार पर वाक्य आठ प्रकार के होते हैं। तो आपको तीनों प्रकारों के और आठों प्रकारों के नाम लिखने हैं, ठीक है? रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तीन प्रकार के। उदाहरण सहित लिखिए तो आप लिखेंगे सरल वाक्य, उसका एग्ज़ाम्पल, संयुक्त वाक्य, फिर उसका एग्ज़ाम्पल और फिर मिश्रित वाक्य, फिर उसका एग्ज़ाम्पल, ठीक है? अर्थ के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं? आठ प्रकार के होते हैं और उनके नाम भी लिखने हैं और उदाहरण भी लिखने हैं। तो आप लिखेंगे विधानवाचक वाक्य, फिर उसका उदाहरण, निषेधात्मक वाक्य, फिर उसका उदाहरण, फिर प्रश्नवाचक, उसका उदाहरण, आज्ञावाचक, फिर उसका उदाहरण, संदेहवाचक, फिर उसका उदाहरण, संकेतवाचक, फिर उदाहरण, इच्छावाचक, फिर उदाहरण और विस्मयादिबोधक, फिर उदाहरण। तो ये चारों प्रश्नों के जो उत्तर हैं वो आपको अपने आप से खुद से करने हैं, ठीक है? चलिए अब चलते हैं हम बारी आपकी में। बारी आपकी में आप जो भी काम करेंगे वो खुद ही करेंगे, है ना? अब आप कहेंगे मैम वैसे भी हम खुद ही करते हैं, हैं? नहीं नहीं, मैं भी आपकी हेल्प कराती हूँ, लेकिन कुछ कुछ जगह पे आपको खुद ही छोड़ देना चाहिए, ठीक है? पता लगता है कि आप क्या सीख रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं। देखिए इनका एक एक उदाहरण लिखिए। अब देखो उदाहरण बहुत सारे बच्चे पता है गलत लिखते हैं, कैसे लिख देते हैं वो? उदाहरण, बोलते हैं ना उदाहरण उदाहरण तो वो ऐसे लिख देते हैं, उदाहरण, ठीक? आपको जूम करके दिखाती हूँ। देखो ऐसे लिख देते हैं, उदाहरण उदाहरण, ठीक? उदाहरण नहीं होता है, क्या होता है? उदाहरण होता है, क्या होता है? उदाहरण, ठीक है? तो बहुत ध्यान से लिखा करो और ध्यान से बोला करो। बोलोगे सही तो लिखोगे भी सही। तो एक सरल वाक्य का उदाहरण, सरल वाक्य का उदाहरण, सरल वाक्य का उदाहरण बताइए कोई कोई सा भी। आज मैंने एक बहुत अच्छा टीवी सीरियल देखा, हो गया सरल वाक्य। इच्छावाचक का बताइए। इच्छावाचक का इच्छावाचक में आप इच्छा करते हैं ना, तो आपने इच्छा कर दी, आपने किसी को आशीर्वाद दे दिया, क्या कि तुम्हें सफलता प्राप्त हो, आपने आशीर्वाद दे दिया कि तुम्हें भगवान सफलता प्रदान करे, तुम्हें ईश्वर सफलता प्रदान करे, ईश्वर की कृपा हमेशा तुम्हारे ऊपर बनी रहे, तुम्हारे परिवार में बहुत सारी खुशियां आए, ठीक है। एक मिश्रित वाक्य का एग्जाम्पल देना है। एक मिश्रित वाक्य का एग्जाम्पल में क्या करते हैं हम, जब तब लगा देते हैं ना, हम्म, तो मिश्रित वाक्य का एग्जाम्पल बना दीजिए कि जब मैं बाजार जाऊंगा तो तुम्हारे लिए सब्जियां ले आऊंगा, ठीक है। मिश्रित वाक्य का एग्जाम्पल हो गया। अब संकेतवाचक का में संकेत देते हैं ना, कोई सा संकेत देते हैं, कैसे संकेत देते हैं या शर्त बताते हैं, यदि वाला, ठीक। तो यदि वाला बना दीजिए कि यदि आज बारिश होगी तो मैं स्कूल नहीं जाऊंगा, ठीक है। या फिर यदि इस चीज़ के दाम कम हो जाएंगे तो हम इस चीज़ को खरीदना शुरू कर देंगे, ठीक है। और दूसरा बना दीजिए कि यदि तुम मेरे साथ चलोगे तो मैं वहाँ जाऊँगा, नहीं तो नहीं जाऊँगा। तो इस तरह से जो संकेतवाचक वाक्य हैं उसके बहुत सारे उदाहरण बन सकते हैं। ये तो मैंने आपको एग्जाम्पल के लिए बता दिए थे, आप अपने मन से कुछ भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाता है अब आपका चैप्टर फिनिश। चैप्टर में जो भी एक्सरसाइजेस हैं अब आप उन्हें सॉल्व कर लीजिएगा और वीडियो को हम यहीं पर एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे। Till then keep watching my videos, stay tuned, live healthy, be healthy, eat healthy. Bye bye.